नमस्कार दोस्तों, News Time में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, निर्मला सीतारमन पर कर्नाटक के अंदर एक अदालत ने FIR दर्ज करने का हुक्म दिया है कि चंदा दो धंधा लो चुनावी bond scheme, electoral bond scheme में जबरन वसूली का आरोप है और उसमें कई केसेस भी दिखाए गए जहां पर आ, एक व्यक्ति के ऊपर जो केसेस होते हैं और फिर बाद में पाँच करोड़ का चंदा होता है तो केस वापस हो जाता है, और जब ख़ास तौर से चंदा दिया जाता है तो उनको फिर नए कॉन्ट्रैक्ट मिल जाते हैं। और इस मामले में जितनी भी स्कीम्स हमारे सामने आई हैं, हमने उन सब के अंदर इस बात को पाया है कि कहीं ना कहीं जो कंपनियों ने बड़ा पैसा दिया उनको बड़े टेंडर मिले, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। अब इस FIR के अंदर जेपी नड्डा भी हैं, सीतारमन भी है, कर्नाटक बीजेपी के नलिन कुमार कतील और बी वाई विजयेंद्र जो कि येडियूरप्पा के बेटे हैं उनके ऊपर Electoral bond scheme के जरिए जबरन वसूली के आरोप हैं और इसके खिलाफ अब अदालत ने FIR दर्ज करने का आदेश दिया है। जनाधिकार संघर्ष संगठन जेएसपी, उनके आदर्श अय्यर की ओर से एक याचिका दर्ज कराई गई थी कि चुनावी बॉन्ड एक्चुअली जबरन वसूली का रैकेट है और बहुत सारे लोगों के खिलाफ ये बात हुई है इस समय। लेकिन सरकार कहती है कि ये नीतिगत मामला है, पॉलिसी का मामला है, आपराधिक तो बनता ही नहीं है। तो फिर आपराधिक मामला तो केजरीवाल के खिलाफ भी नहीं बनता था, देखा जाए तो उन्होंने भी नीति बदली थी शराब के बारे में। अब किसको फ़ायदा हुआ नहीं हुआ अलग बात है, लेकिन यहाँ Electoral Bond में तो फ़ायदा हुआ ही हुआ है। और फिर अल्टीमेटली सुप्रीम कोर्ट ने इस पूरी की पूरी योजना को अवैध भी तो घोषित किया। तो जब सारी चीज़ अवैध हो चुकी है उनके आदेशों के अनुसार, तो फिर उसके द्वारा जो वसूली की गई है, जो पैसे आए हैं वो भी अवैध हैं, उसके एवज में जो कॉन्ट्रैक्ट दिए गए हैं वो भी अवैध हैं। तो ये अवैधता तो अब संवैधानिक रूप से प्रूव हो चुकी है। अगर केजरीवाल शराब के धंधे में या नीति बदलने में अपराधी है तो फिर मोदी और नीता, निर्मला सीतारमन या फिर पहले अरुण जेटली थे जिन्होंने स्कीम बनाई थी, ये भी उतने ही अपराधी हैं। अगर वो दंड के भागीदार हैं तो ये भी तो दंड के भागीदार हैं। और जिस ढंग से नीति में परिवर्तन किया गया और पूरी की पूरी एक पॉलिसी रची गई जिसके द्वारा एक किस्म से कहा जाए कि वसूली की जाए और जितना ज़्यादा पैसा इकट्ठा किया जा सकता है, और सबको पता है कि 80 परसेंट के करीब जो पैसा आया है Electoral Bonds के द्वारा वो सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के खाते में गया है। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका हमारे साथ बने रहने के लिए। फीडबैक दीजिएगा।